आलू को छिलते छिलते ही mash कर लीजिए आसान तरीके से। बॉइल्ड आलू को इस तरह से दो भागों में काट लीजिए। ये इस टाइप के दो बर्तन लीजिए, उस पर आधा आलू रख के कटोरी की सहायता से उसे इस तरह से प्रेस कीजिए तो छिलके ऊपर रह जाते हैं और स्मैश आलू नीचे चला जाता है और एकदम झटपट हो जाता है। गर्म आलू को भी हम इस तरह से स्मैश और छील सकते हैं। तो इस तरह से मैं और एक करके दिखा रही हूँ। बहुत ही आसानी से छिलका देखिए ऊपर रह गया है और आलू जो है स्मैश होके नीचे।